Hello friends, welcome back to Nayanshri classes. आप सभी का Nayanshri Classes में स्वागत है। मैं नयनश्री आप सभी के लिए कंप्यूटर के 1000 प्रश्नों की सीरीज़ लाई हूँ, जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस महत्वपूर्ण सीरीज़ का पहला प्रश्न क्या है। प्रश्न है हमारा कि सुपर कंप्यूटर के प्रोसेसिंग स्पीड की गणना की जाती है एफ एल ओ पी एस में, एम एल ओ पी एस में, ए एल ओ पी एस में या टी एल ओ पी एस में। तो सबसे पहले तो यही जान लेते हैं कि सुपर कंप्यूटर्स होते क्या हैं। तो ऐसे कंप्यूटर जिनकी प्रोसेसिंग क्षमता बहुत ही तीव्र होती है, मतलब ये बहुत ही तीव्र काम करते हैं, ठीक। साथ ही साथ इनकी जो स्टोरेज क्षमता होती है, मतलब स्टोर करने की जो क्षमता होती है वो बहुत ही ज़्यादा होती है, ठीक है। ये आपका बहुत ज़्यादा अमाउंट में आपका डेटा स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक। इनका यूज़ जो है बेसिकली वैज्ञानिक अनुसंधान क्षेत्रों में किया जाता है। और अगर आपको ऑयल का डिपॉजिट पता करना हो, ऑयल का डिपॉजिट मतलब I mean to say that कि कहाँ पर आपका ऑयल का भंडार है, तो ये चीज़ें पता करने में हम सुपर कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। डिफेंस सिस्टम हुआ, डिफेंस सिस्टम में भी आप सुपर कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। हालांकि इनका प्राइस जो है बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन इनकी जो काम करने की क्षमता है वो बहुत ही ज़्यादा तीव्र होती है। ये बहुत जल्दी आपका कोई भी काम कर लेते हैं, ठीक। जैसे आपने कोई भी प्रोसेस दी, काम का मतलब है यहाँ पर कि आपने जो इनपुट दिया है उसका जो आउटपुट है बहुत ही जल्दी ये आपको दे देंगे, ठीक। तो ये है सुपर कंप्यूटर के काम करने का तरीका, ठीक। अभी आपसे पूछा गया है कि सुपर कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड की गणना की जाती है, तो आपको बता दें सुपर कंप्यूटर की प्रोसेसिंग स्पीड की गणना फ्लॉप्स में की जाती है, यानी कि फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशंस पर सेकेंड, ठीक। तो यहाँ पर आप लोग जान चुके हैं कि फ्लॉप्स का मतलब क्या है। हो सकता है एग्जाम्स में यही पूछ ले आपसे कि फ्लॉप्स का फुल फॉर्म क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि फ्लॉप्स का फुल फॉर्म है floating point operations per second, ठीक। अगला प्रश्न है आपसे ही कि सुपर कंप्यूटर के जन्मदाता का नाम क्या है। Very very important. Super computer के जन्मदाता का नाम Larry Page, Charles Babbage, Lady Ada Augusta या फिर सीमोर क्रे। तो आपको बता दें कि आपके जो सुपर कंप्यूटर के जन्मदाता हैं उनका नाम है, क्या नाम है? उनका नाम है सीमोर क्रे, ठीक। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन्हीं की कंपनी का नाम था क्रे रिसर्च कंपनी, जिसने पहला सुपर कंप्यूटर, पूरी दुनिया में पहला सुपर कंप्यूटर इन्हीं की कंपनी ने बनाया था, क्रे रिसर्च कंपनी ने, याद रखना है। और ये कंपनी इन्हीं की थी, सीमोर क्रे की थी, इसीलिए सुपर कंप्यूटर के जन्मदाता सीमोर क्रे को, क्रे को ही माना जाता है। अगर आप लेडी एडो अगस्टा की बात करें तो आपको पता होगा कि ये हमारी फर्स्ट प्रोग्रामर थी। क्या थी? First programmer ठीक है, फर्स्ट प्रोग्रामर थी, मतलब पहला प्रोग्राम कंप्यूटर में इन्होंने ही डाला था, लेडी एडा अगस्टा ने ही डाला था। ठीक, लैरी पेज के बारे में आपको पता ही होगा कि गूगल के फाउंडर जो हैं, गूगल के फाउंडर का नाम है लैरी पेज। चार्ल्स बेबेज के बारे में आपको पता होगा कि एनालिटिकल इंजन इन्होंने ही बनाया था, चार्ल्स बबेज ने ही बनाया था। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है हमारा कि पहला सुपर कंप्यूटर विश्व में किस कंपनी ने बनाया था? क्रे रिसर्च कंपनी, सीडेग, ये सीडेग है, पेंटियम, इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता होगा पेंटियम तो हमारा एक माइक्रो प्रोसेसर है, उसका नाम है पेंटियम, जो कि हमारा इंटेल, इंटेल का है। ठीक है, पेंटियम जो माइक्रो प्रोसेसर है वो इंटेल के होते हैं। सीडेक का आपको पता है, सीडेक तो भारत की कंपनी है और ये पुणे में है एक्चुअली में। ठीक, क्रे रिसर्च कंपनी ने ही पहला सुपर कंप्यूटर बनाया था दुनिया में। ठीक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है हमारा कि भारत में सुपर कंप्यूटर किसके द्वारा बनाया गया थे, गया था? ये अब इंडिया के पर्सपेक्टिव में आपसे पूछा जा रहा है कि इंडिया में फर्स्ट सुपर कंप्यूटर किसने बनाया था? क्रे रिसर्च कंपनी ने, सीडेक ने, पेंटियम ने या इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो आपको पता है कि भारत में सुपर कंप्यूटर सीडेक ने बनाया था। सीडेक का पूरा नाम क्या है? Centre for development of advanced computing. क्या है? Centre for development centre for development of advanced computing. ठीक है, आप लोगों को सीडेक का फुल फॉर्म याद रखना है क्योंकि ये इंडिया का है, तो अभी इंडिया का तो याद रखना पड़ेगा ना कि सीडेक का फुल फॉर्म क्या है। हो सकता है एग्जाम्स में हमसे सीडेक का फुल फॉर्म ही पूछ लें, तो पता होना चाहिए सीडेक का फुल फॉर्म है centre for development of advanced computing. ठीक, ये कहाँ पर है? ये पुणे महाराष्ट्र में है। कहाँ पर है? पुणे महाराष्ट्र में। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका कि सीडेक का पूरा नाम क्या है? Centre for development of advanced computing, centre centre for device of advanced computing या फिर computer for development of advanced computing या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता चल ही गया है कि सीडेक का फुल फॉर्म हमारा centre for development of advanced computing, तो आपका ऑप्शन एक एकदम करेक्ट होगा। चलते हैं अगले प्रश्न पर। पूछा जा रहा है हमसे कि सीडेक कहाँ पर है? मुंबई, औरंगाबाद, पुणे या नासिक। तो सीडेक जो है, सीडेक हमारा पुणे में है। कहाँ पर है? पुणे महाराष्ट्र में है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा कि भारत में सुपर कंप्यूटर सी, की सीरीज का नाम है अनुपम, फ्लो सॉल्वर, परम या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि अनुपम जो है, अनुपम एक ऐसा सुपर कंप्यूटर जो बार्क के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? बार्क।
ठीक, फ्लो सॉल्वर एक सुपर कंप्यूटर का ही नाम है। क्या है ये? सुपर कंप्यूटर ही है। वहीं हमारे भारत में जो सुपर कंप्यूटर है वो परम सीरीज से चलते हैं। किससे? परम सीरीज से चलते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे भारत में सुपर कंप्यूटर की सीरीज़ का नाम है परम सीरीज़। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर। कंप्यूटर विज्ञान के जनक माने जाते हैं पास्कल, चार्ल्स बबेज, सीमोर क्रे या इनमें से कोई नहीं। तो ये तो आप सभी को पता होगा कि कंप्यूटर विज्ञान के जनक जो हैं हमारे चार्ल्स बबेज जी को ही माना जाता है। ठीक, और सीमोर क्रे ने जो है दुनिया में पहला सुपर कंप्यूटर इन्होंने ही बनाया था, सीमोर क्रे ने। इनकी कंपनी का नाम था क्रे रिसर्च कंपनी। तो इनको जो है सुपर कंप्यूटर के जन्मदाता के रूप में सीमोर क्रे को जाना जाता है। पास्कल को, पास्कल के बारे में आपको पता ही है कि इन्होंने फर्स्ट जो पास्कलाइन मशीन है वो बेसिकली पास्कल, ब्लेज पास्कल ने ही बनाई थी, जिसे फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर भी कहा गया। ठीक है, इसके बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं, लेकिन याद रखने में कोई बुराई नहीं है। ठीक, आप लोगों को लग रहा होगा डेटा ओवरलोडेड हो रहा है, डेटा ओवरलोडेड हो रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, पढ़ते रहिए अपना रूटीन से तो आपको दिक्कत नहीं होगी। प्रश्न है हमारा कि यूएसबी का पूरा नाम है आपका यूनिवर्सल सीरियल बस, यूनिवर्सल ये क्या लिखा है, union serial bus, Unix syllabus bus और यूनियन सर्विस बस। तो आपको बता दें कि यूएसबी का पूरा नाम है यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या? Universal serial bus. Very very important, USB का पूरा नाम क्या होता है? यूनिवर्सल सीरियल बस होता है। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न पर। कंप्यूटर के सभी इनपुट आउटपुट डिवाइस को कहा जाता है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर या इनमें से कोई नहीं। पूछा जा रहा है कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस। सबसे पहले तो आपको बता दें कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस कौन-कौन से हैं। कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस होते हैं जैसे माउस हुआ आपका, माउस, कीबोर्ड हुआ आपका, कीबोर्ड, ठीक, कीबोर्ड के अलावा आपका हुआ स्कैनर हुआ आपका, ठीक है, जॉयस्टिक हुआ आपका, जॉयस्टिक। ये सारे ऐसे डिवाइस हैं जो कंप्यूटर के इनपुट डिवाइस हैं। वहीं आउटपुट डिवाइस देखा जाए तो कंप्यूटर के आउटपुट डिवाइस होते हैं जैसे हमारा प्रिंटर हुआ, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, साथ ही साथ मॉनिटर हुआ, मॉनिटर भी आपका एक आउटपुट डिवाइस होता है। ठीक, तो ये हमारे आउटपुट डिवाइस हैं। अब हमसे पूछा जा रहा है कि कंप्यूटर के इनपुट और आउटपुट डिवाइस को कहा जाता है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर। क्या हमारा सॉफ्टवेयर कहा जा सकता है इन सब चीज़ों को? सॉफ्टवेयर किन को कहते हैं? सॉफ्टवेयर उनको कहते हैं जिनको आप छू नहीं सकते। ठीक, सॉफ्टवेयर सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होते हैं जो हमारे हार्डवेयर डिवाइसेस को बताते हैं कि उन्हें काम कैसे करना है, ठीक है, काम कब करना है, ये चीज़ें हमारे सॉफ्टवेयर डिसाइड करते हैं। ठीक, तो क्या ये सब चीज़ें जो mouse, keyboard, scanner, joystick, printer, monitor दिख रहा है आपको, क्या ये सॉफ्टवेयर हैं? नहीं, ये सारी क्या हैं? हार्डवेयर हैं, मतलब जिनको आप छू सकते हैं। हार्डवेयर का मतलब जिन्हें आप छू सकते हैं। आप माउस को भी छू सकते हैं, कीबोर्ड को भी छू सकते हैं, स्कैनर को भी छू सकते हैं, जॉयस्टिक को भी छू सकते हैं, ये प्रिंटर और मॉनिटर को भी आप छू ही सकते हैं।
तो ये सारी चीज़ें मिला के आपकी क्या हुई, ये सारी चीज़ें आपकी मिला के हुई हार्डवेयर। तो आपका इस प्रश्न का जो उत्तर है वो क्या होगा, हार्डवेयर होगा। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका कि ऐसा हार्डवेयर डिवाइस जो कंप्यूटर सिस्टम का भाग नहीं है परंतु उन्हें प्रायः कंप्यूटर के साथ जोड़ा जाता है कहलाती हैं। Hardware device, software device, peripheral device या इनपुट डिवाइस। तो आप सभी को पता होगा कि कंप्यूटर के ऐसे पार्ट जो हम अपनी आवश्यकता पड़ने पर जोड़ते हैं तो वो कंप्यूटर के पेरिफेरल डिवाइसेस कहलाते हैं। इनको साथ ही साथ कंप्यूटर का सहायक उपकरण या ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी डिवाइस भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऑक्सिलरी डिवाइस। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सिलरी डिवाइस किसको कहा जाता है। ऑक्सिलरी डिवाइस हमारा इन्हीं को कहा जाता है, पेरिफेरल डिवाइसेस को कहा जाता है। ठीक है, सहायक उपकरण जिन्हें कहते हैं, सहायक उपकरण। ये क्या करते हैं कि जब हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम कंप्यूटर में इनको बाहर से जोड़ सकते हैं। ठीक, उनको हम पेरिफेरल डिवाइसेस कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर, आंसर तीन बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि पेरिफेरल डिवाइसेस ही हमारी इस तरीके का काम करती हैं जिस तरीके का हमारा प्रश्न पूछा जा रहा है। ठीक, चलते हैं अगले प्रश्न पर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मॉडम है इनपुट आउटपुट, इनपुट और आउटपुट दोनों इनमें से कोई नहीं। यानी कि जो मॉडम है वो हमारा कौन सी डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, इनपुट और आउटपुट दोनों डिवाइस का वर्क करती है, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि जो आपका मॉडम होता है वो इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस दोनों का वर्क करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, मॉडम हमारा इनपुट डिवाइस की तरह वर्क भी करता है और आउटपुट, आउटपुट डिवाइस दोनों की तरह वर्क करता है। सिर्फ एक ही डिवाइस आप पूरे कंप्यूटर में ऐसी पढ़ेंगे जो इनपुट और आउटपुट दोनों का वर्क करेगी। ठीक, वो है आपका मॉडम। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका कि कैरेक्टर किसे कहते हैं? कीबोर्ड पर स्थित अक्षर, कीबोर्ड पर स्थित अंक, कीबोर्ड पर स्थित प्रतीक या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर अक्षर का मतलब है, आपको पता होगा जो कीबोर्ड में अक्षर रहते हैं ए से जेड तक रहते हैं। वहीं अंक का मतलब आपको पता होगा जीरो टू नाइन रहते हैं अंक। वहीं प्रतीक जैसे डॉलर वगैरह हुआ आपका, हैशटैग हुआ, ये सारे उसमें जो प्रतीक रहते हैं कैरेक्टर, इन सभी को मिला के क्या कहते हैं, कैरेक्टर कहा जाता है। ठीक, तो कीबोर्ड पर स्थित अंक भी हमारा कैरेक्टर ही है, कीबोर्ड पर स्थित संख्या भी कैरेक्टर है, इसको भी आप कैरेक्टर कहेंगे, इसको भी आप कैरेक्टर कहेंगे और साथ ही साथ इसको भी कैरेक्टर कहेंगे। इसीलिए कैरेक्टर की श्रेणी में ये सभी आते हैं, तो उपरोक्त सभी वाला आंसर आपका एकदम करेक्ट होगा। ठीक, आपका अगला प्रश्न है वो ये है कि कंप्यूटर के सहायक डिवाइस या ऑक्सिलरी डिवाइस को कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इनपुट डिवाइस कहा जाता है क्या, आउटपुट डिवाइस कहा जाता है या पेरिफेरल डिवाइस कहा जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दें कि कंप्यूटर के सहायक उपकरण या ऑक्सिलरी डिवाइस आपकी पेरिफेरल डिवाइसेस को कहा जाता है, जो बाहर से ज़रूरत पड़ने पर आवश्यकता अनुसार हम कनेक्ट कर सकते हैं कंप्यूटर से। ठीक है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न परीक्षा में ज़रूर बनेंगे, इनको आपको स्किप नहीं करना है। ठीक, खाना स्किप कर देना एक टाइम का, लेकिन ये प्रश्न स्किप नहीं मत करना, नहीं नहीं ऐसे भी नहीं कहना चाहिए। खाना भी प्रॉपरली खाना, अपना जितना भी आपका मील है उतना लेना चाहिए हम लोगों को प्रॉपरली, वो पढ़ाई भी उसी तरीके से करनी चाहिए, ठीक। प्रश्न है आपका कि इनपुट डिवाइस है कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक, उपरोक्त सभी। तो आप सभी को पता होगा कि इनपुट डिवाइस हमारी कीबोर्ड भी है, क्योंकि कीबोर्ड से हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं। जैसे हमें कुछ भी टाइप करना हो कि how to crack super TET examination, तो हम हम अपने कीबोर्ड से टाइप करते हैं। वहीं माउस से भी हम किसी आइकन पर क्लिक करते हैं तो वो हमारा आइकन पूरा खुल जाता है, यानी कि हमने कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन दिया, यानी कि हमने कंप्यूटर को इनपुट दिया। तो माउस का भी आपको यूज़ पता है। जॉयस्टिक हमारा बेसिकली गेमिंग वगैरह में काम आता है जॉयस्टिक, तो जॉयस्टिक भी हमारा एक इनपुट डिवाइस है। जॉयस्टिक बहुत ही इंपॉर्टेंट, जॉयस्टिक को ज़रूर याद रखना है क्योंकि परीक्षा में प्रश्न ऐसा भी पूछा जा सकता है कि जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, ऑक्सिलरी डिवाइस है, तो आपको पता होना चाहिए कि हमारा जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है, ठीक। तो हमारा इनपुट डिवाइस की कैटेगरी में कीबोर्ड भी आता है, माउस भी आता है, जॉयस्टिक भी आता है, इसलिए आपका चार ऑप्शन एकदम सही होगा, ठीक है। प्रश्न है आपका कि आउटपुट डिवाइस है मॉनिटर, प्रिंटर, एक बार दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आउटपुट डिवाइसेस उन डिवाइसेस को कहते हैं जिन पर हम कंप्यूटर के द्वारा दिए गए रिजल्ट, जो कंप्यूटर हमें रिजल्ट देता है यानी कि आउटपुट देता है, आउटपुट देता है प्रोसेस करने के बाद, उसको देख पाते हैं। तो हम किस किस पर देख पाते हैं? मॉनिटर अपना जो रहता है टीवी के जैसा तो दिखता है थोड़ा सा, इधर हम अपना आउटपुट देख पाते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपने प्रिंटर देखा होगा, इस तरीके से कुछ होता है, यहाँ पर इस तरीके से होता है, ये आपका प्रिंटर रहा। तो प्रिंटर भी एक तरीके का आउटपुट डिवाइस है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रिंटर को याद रखना कि प्रिंटर हमारा आउटपुट डिवाइस है। क्यों है भाई, क्यों है? क्या आप प्रिंटर को कभी इंस्ट्रक्शन देते हो कि हमारा इस चीज़ का प्रिंट आउट निकाल दीजिए? नहीं देते हो भाई, आप इंस्ट्रक्शन देते हो कंप्यूटर को, ठीक है। आप इंस्ट्रक्शन किसको देते हो? कंप्यूटर को देते हो कि इस चीज़ का प्रिंट कराना है। फिर प्रिंटर, प्रिंटर क्या करता है, जैसे ही हम प्रिंटर को ऑन करते हैं तो प्रिंटर यहाँ से हमें कॉपीज जनरेट करना शुरू करता है। यहाँ पर आपका पेज आ जाता है जो भी आपको प्रिंट कराना होता है, ठीक। यहाँ प्रिंट किया हुआ आपका पूरा पेज आ जाता है इस तरीके से, ठीक। तो कंप्यूटर ने क्या किया, हमें आउटपुट दिया ना, हमने जो कंप्यूटर में प्रिंट पर जैसे ही क्लिक किया, कंप्यूटर की स्क्रीन पर काफ़ी सारे ऑप्शंस रहते हैं, जैसे ये वाला जब जब आपका डॉक्यूमेंट खुला तो यहाँ पर ऑप्शंस रहते हैं आपके पेस्ट, कॉपी या फिर जो भी करना हो आपको वो सब। तो जैसे ही आपने किया कि आपको प्रिंट करना है तो हमारा यहाँ पर जो प्रिंटर होगा वहाँ से हमारा हार्ड कॉपी निकल आएगी, ठीक। तो प्रिंटर क्या है, प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसीलिए ऑप्शन तीन एकदम करेक्ट होगा, ठीक। चलते हैं अगले प्रश्न पर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि स्क्रीन पर टाइप किया गया शब्द कहलाता है टेक्स्ट, वर्ड, बाइट या बिट। तो जो स्क्रीन पर टाइप किया हुआ शब्द है ना, वो कंप्यूटर की भाषा में टेक्स्ट कहलाता है। क्या कहलाता है? टेक्स्ट कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट, कंप्यूटर की भाषा में टाइप किया गया जो शब्द है उसको टेक्स्ट कहते हैं। अब ये सब क्या है, बिट, बाइट, वर्ड, तो इन सबको भी जान लेते हैं क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो बिट होता है हमारा बिट, ये हमारे कंप्यूटर की मेमोरी की सबसे छोटी इकाई है। क्या है? सबसे छोटी इकाई, ठीक है। इसको याद रखना कि हमारी कंप्यूटर की मेमोरी की सबसे छोटी इकाई बिट मानी जाती है। क्या मानी जाती है? बिट मानी जाती है, ठीक है। एक चीज़ और आपको बता दें कि आठ बिट जब मिलते हैं, आठ बिट मिलते हैं तब जाके आपका एक बाइट बनता है, ठीक। तो आप समझ गए होंगे कि हमारा कौन बड़ा है, हमारा बड़ा है बाइट, ठीक, क्योंकि आठ बिट मिल मिल रहे हैं ना तब जाके हमारा एक बाइट बन रहा है, ठीक है। तो जो बिट होता है इसको स्मॉल we से, इसको हमारा कैपिटल वी से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। बेसिकली यही होता है। और हमारा जो हमारा डेटा होता है, डेटा की जो बड़ी इकाई है वो हमारा बाइट ही होता है। क्या होता है? बाइट होता है, ठीक। एक और है निवल, इस तरीके से उसको लिखते हैं। निवल जो है कंप्यूटर में डेटा स्टोर करने की यूनिट होती है, ये भी कंप्यूटर में डेटा को स्टोर करने की यूनिट है, ठीक। तो यहाँ पर आप बिट, बाइट और टेक्स्ट के बारे में जान चुके हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका कि कंप्यूटर में डेटा संग्रहण की इकाई है बिट, बाइट, निवल या उपरोक्त सभी। तो जो कंप्यूटर में डेटा संग्रहण की इकाई होता है वो हमारा उपरोक्त सभी होता है, बिट भी होता है, बाइट भी होता है और निवल भी होता है, ठीक। बिट जब हमारे आठ बिट मिलती हैं तब हमारा एक बाइट बनता है, ठीक है, आप सभी को पता होगा। और निवल हमारा उससे भी बड़ी इकाई होता है जो हमारा डेटा को स्टोर करता है, ठीक है। तो उपरोक्त सभी वाला आपका आंसर सही होगा, ठीक। अगर अगर आपके एग्जाम से पूछा जाता है इस तरीके से कि कंप्यूटर में डेटा संग्रहण की इकाई है बिट या फिर कुछ और भी दे दे, तो अगर एक ऑप्शन भी मैच होता है तो आप उसको भी टिक कर सकते हो, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। बिट में कौन से अंक होते हैं? जीरो, वन, जीरो और वन दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो बिट जो होती है हमारी बिट, उसमें जीरो और वन दोनों ही अंक होते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिट में दोनों अंक होते हैं, अंक होते हैं, ठीक, जीरो और वन दोनों, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका कि ओ सी आर का पूरा नाम क्या है? Very very important, O C R का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन है आपके optical character recognition, optical code recognition, optical code resource या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो ओ सी आर होता है, ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। क्या कैरेक्टर, यहाँ पे याद रखना कैरेक्टर, आपको पता ही होगा कि कंप्यूटर की भाषा में कैरेक्टर क्या होता है, ठीक है। वर्ड जो होते हैं हमारे कीबोर्ड पर वो सारे कैरेक्टर कहलाते हैं, ठीक। जैसे आपका कोई अंक हुआ, कोई अल्फ़ाबेट हुआ या फिर कुछ पर्टिकुलर जो सिंबल्स होते हैं वो सब कैरेक्टर कहलाते हैं, ठीक है। तो ओ सी आर जो होता है उसका काम क्या होता है, तो आपको बता दें कि जो टाइप किया गया या प्रिंट किया गया जो टेक्स्ट होता है उसकी छवि को कंप्यूटर द्वारा पढ़े जाने योग्य टेक्स्ट में परिवर्तित करना ओ सी आर का काम होता है। फिर से सुन लीजिए आप लोग कि ओ सी आर का काम क्या होता है। ओ सी आर का काम होता है कि जो भी आपका टेक्स्ट वगैरह टाइप रहता है या फिर जो प्रिंट रहता है, मान के चलिए यहाँ पर प्रिंटेड मटेरियल है, ठीक, ये आपका कंप्यूटर है, इस तरीके से, ठीक। अभी आप सभी को पता है कि हमारा कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ जीरो और वन की लैंग्वेज पढ़ पाता है, बाकी उसको कोई लैंग्वेज नहीं आती। जब आपको उसको, जब उस, जब कंप्यूटर को आप कोई भी डेटा या निर्देश देते हैं तो सबसे पहले उस डेटा या निर्देश को कंप्यूटर जीरो और वन के फॉर्म में कन्वर्ट करता है, तब वो जाके समझ पाता है, ठीक है, कि क्या उसको क्वेरी करनी है, क्या उसको प्रोसेस करना है, ठीक। तो जो आप डेटा या निर्देश देते हैं, ये आपका डेटा या निर्देश रहा, डेटा इसको मान सकते हैं, इसी को आप निर्देश भी मान सकते हैं, जो भी आपको मानना हो, क्योंकि डेटा और निर्देश एक ही बात होता है कि हमारा अनऑर्गेनाइज्ड डेटा जो होता है वो हमारा डेटा और निर्देश कहलाता है, वहीं ऑर्गेनाइज्ड डेटा और निर्देश सूचना कहलाता है, ठीक। तो यहाँ पर आपका अनऑर्गेनाइज्ड डेटा है, ठीक है। तो ये जो है जब कंप्यूटर में जाएगा तो वो पढ़ नहीं पाएगा, ठीक है। जब पढ़ नहीं पाएगा तो इसकी जो, इसका जो हमारा छवि है उसको कंप्यूटर द्वारा पढ़े जाने योग्य टेक्स्ट में बदलना, मतलब जीरो और वन के फॉर्म में बदलने का जो काम है वो ओ सी आर कहलाता है, ठीक है। क्या करती हैं ओ सी आर जो हमारे होते हैं वो ये काम करती हैं, ठीक, कि टाइप किए गए या प्रिंट किए गए टेक्स्ट की छवि को कंप्यूटर द्वारा पढ़े जाने योग्य टेक्स्ट में परिवर्तित, परिवर्तन ओ सी आर कहलाता है, ठीक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इन सब चीज़ों को नोट जरूर कीजिएगा कि ओ सी आर है क्या। हो सकता है आपसे ओ सी आर का पूरा नाम पूछ के काम पूछ लिया जाए तो क्या करेंगे आप, तो पता होना चाहिए, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। एक चीज़ और आपको बता दूं कि पढ़ने का सही तरीका यही है कि कोई भी आप चीज़ पढ़ रहे हैं तो आप उस चीज़ के बारे में एक चीज़ पढ़ रहे हैं उसके बारे में और चार चीज़ें जानें, ठीक है। अगर आपको आसपास से नॉलेज मिल रही है तो उस चीज़ को गैदर करें और अपना एक जगह कंपाइल करें उन सब चीज़ों को, ठीक है। सिर्फ एक ही उस पर मत जाएं कि इसका आंसर ये है तो हमें यही पढ़ना है, नहीं, इस तरीके से पढ़ोगे तो आप आंसर के होके रह जाओगे और एक, जब आप एग्ज़ाम में बैठोगे तो आपके कान खड़े हो जाएंगे कि हमको तो आ ही नहीं रहा ये सब। तो जब एक पॉइंट से आपको और भी चार पॉइंट मिल रहे हैं तो उनको सीखें, उनको जानें। अगर आपको नहीं आता है तो नोट करें, आता है तो बहुत अच्छी बात है कि आपको आता है, ठीक। पढ़ने का सही तरीका यही होता है कि अपने नोट्स बनाएं प्रॉपर, ठीक है। प्रश्न है आपका अगला कि ट्रैक बॉल उदाहरण है इनपुट डिवाइस का, आउटपुट डिवाइस का, पॉइंटिंग डिवाइस का या इनमें से कोई नहीं। तो ट्रैक बॉल के बारे में आपको एक बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग सी बात बताते हैं। जो हमारा ट्रैक बॉल होता है ना, ट्रैक बॉल हमारा इनपुट डिवाइस भी है और प्लस पॉइंटिंग डिवाइस भी है, ठीक। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगर आपके ऑप्शन में दोनों ऑप्शन है तो आपको बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है, अगर आपसे पूछा जा रहा है कि ट्रैक बॉल उदाहरण है, अगर इनपुट डिवाइस लिखा है तो सिर्फ इनपुट डिवाइस वाले पर टिक कर देना, और अगर सिर्फ पॉइंटिंग डिवाइस लिखा है तो पॉइंटिंग डिवाइस पर टिक कर देना, ठीक। अब ये ट्रैक बॉल का नाम तो इतनी देर से सुनते आ रहे हैं, कब से नयनश्री जी बता रही हैं track, track ball, track ball, ट्रैक बॉल है क्या? ट्रैक बॉल क्या होता है ऐसा जो कंप्यूटर में इतना फेमस है? तो इसका यूज़ बेसिकली पहले बहुत ज़्यादा होता था, ठीक, ट्रैक बॉल का। ये बेसिकली जो गेमिंग सिस्टम है ना उन सब में होता है इसका काम, ठीक। ये करता क्या है, जो हमारा ट्रैक बॉल होता है ये बिल्कुल माउस की तरह ही दिखता है, ठीक, माउस के जैसा ही होता है, ठीक है। बस इसमें जो है ऊपर एक ऐसा बॉल की तरह बड़ा सा एक लगा रहता है, बॉल सा लगा रहता है, ठीक, वो मूव होता है, ठीक है। और जो इसका मेन कार्य होता है, जो हमारा ट्रैक बॉल है, इसका मेन काम यही होता है कि कंप्यूटर स्क्रीन पर कर्सर को स्थानांतरित किया जा सकता है। मतलब अगर आप कर्सर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाना चाहें तो वो आप ट्रैक बॉल से कर सकते हैं। तो यही तो हम माउस से करते हैं भैया। माउस में, माउस को हम लोग क्या करते हैं, माउस को हम इधर उधर ले जाते हैं, मतलब स्थानांतरित करते हैं, और हमें कर्सर जहाँ ले जाना होता है हमें, ठीक है, कंप्यूटर की स्क्रीन पर हमें जहाँ कर्सर घुमाना होता है हम वहीं पर अपना माउस घुमा देते हैं। हम, हमें कर्सर जो जिस डायरेक्शन में मूव करना है उस डायरेक्शन में अपना माउस घुमा देते हैं। यही ट्रैक बॉल का काम होता है, ठीक। बस थोड़ा सा इनके देखने में अंतर होता है, बाकी हैं भाई भाई, ठीक है, अलग नहीं है कुछ भी, ठीक। तो आपको पता चल गया है कि ट्रैक बॉल हमारा एग्जाम्पल है किसका, इनपुट डिवाइस का, साथ ही साथ पॉइंटिंग डिवाइस का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका कि स्कैनर जो है वो स्कैन करता है पिक्चर को, टेक्स्ट को, पिक्चर और टेक्स्ट दोनों को, इनमें से कोई नहीं। स्कैनर आपने देखा होगा, मैं आपको बता देती हूँ, इस तरीके से होता है कुछ स्कैनर। जब आप कभी परीक्षाओं में, जो आपकी परीक्षाएँ होती हैं तो उनमें फॉर्म फिल करवाने जाते हैं तो हम लोगों से साइबर कैफ़े वाले जो भैया होते हैं, उनको भैया ही बोलते हैं हम लोग, उनको उनको हम लोग क्या कहते हैं, अपना डॉक्यूमेंट और अपना पिक्चर देते हैं, तो वो स्कैन करते हैं। अरे तो जो डॉक्यूमेंट होता है, जैसे इस तरीके से आपका डॉक्यूमेंट है, मान के चलिए ये आपके पास ये मार्कशीट है आपकी, इस तरीके से, ये आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट है, ये आपकी टेंथ की मार्कशीट है, इस तरीके से है, ठीक। और ये आपका पिक्चर रहा, ठीक है, इस तरीके से। तो जो आपका ट्वेल्थ की मार्कशीट है, टेंथ की मार्कशीट है, उसमें तो कुछ लिखा ही होगा, ठीक है। लिखा होने का मतलब टेक्स्ट होगा उसमें कुछ, ठीक। कंप्यूटर की भाषा में जो लिखित वर्ण हो, वर्ड होते हैं उन सबको टेक्स्ट बोला जाता है। जो लिखित वर्ड है हम उसको क्या बोलेंगे, टेक्स्ट कहेंगे। तो जो हमारे मार्कशीट्स हैं उनमें तो टेक्स्ट होगा, वहीं पिक्चर जो है हमारी उसमें हमारा पिक्चर लगा हुआ होगा। तो स्कैनर हमारा दोनों को स्कैन करता है ना, पिक्चर को भी स्कैन करता है और हमारे कंप्यूटर में हमें अपनी पिक्चर दिख जाती है कि पेस्ट हो चुकी है, ठीक। फिर वो वहाँ से अपने जो अपना लैपटॉप है या उनके पास जो भी होगा, डेस्कटॉप या लैपटॉप, वहाँ से उठा के अपना हम लोग का पिक्चर जो है वहाँ जो जहाँ अपलोड करना है वहाँ पर वो अपलोड कर देते हैं, ठीक। तो स्कैनर स्कैन करता है, पिक्चर को भी करता है, टेक्स्ट को भी करता है। तो आपको पता चल गया होगा कि स्कैनर क्या करता है, ऑप्शन तीन वाला काम करता है, ठीक। चलते हैं प्रश्न पर।
प्रश्न है हमारा कि ऐसा इनपुट उपकरण जो टेक्स्ट और पिक्चर दोनों को कॉपी करता है तथा उनकी प्रतिलिपि को कंप्यूटर के मेमोरी में स्टोर करता है कहलाता है। पहले तो आपको बता दें कि आपसे इनपुट उपकरण पूछा जा रहा है, क्या ऐसा इन, इनपुट उपकरण जो टेक्स्ट और पिक्चर को कॉपी करता है तथा उनकी प्रतिलिपि को कंप्यूटर की मेमोरी में स्टोर करता है। तो आप अब भी हाल पढ़ के आए हैं कि टेक्स्ट और पिक्चर को कॉपी करने का काम हमारे स्कैनर भाई साहब करते हैं, ठीक। कौन करता है? स्कैनर करता है, ठीक। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि स्कैनर हमारा इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है। तो इनपुट डिवाइस है, कौन सा डिवाइस है हमारा? इनपुट डिवाइस है। आपको बता चुके हैं इनपुट डिवाइस क्या है। इनपुट डिवाइस ऐसी डिवाइस जिनसे हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं, कंप्यूटर को निर्देश देते हैं, कंप्यूटर को डेटा देते हैं, उसको क्या कहते हैं? इनपुट डिवाइस कहते हैं। जैसे आप माउस से कंप्यूटर को इनपुट देते हैं, किसी भी जगह क्लिक कर देते हैं, आइकन पर क्लिक करते हैं तो वो पर्टिकुलर आइकन खुल जाता है, ठीक। जो भी आप करना चाहें माउस के थ्रू मूव करा के कर सकते हैं, ठीक। साथ ही साथ आप जो हमारा कीबोर्ड होता है उससे हमारे जो टाइप टेक्स्ट करने का काम करते हैं, तो कंप्यूटर को आपने इनपुट दिया ना कि कंप्यूटर पे आपने टाइप किया कि how to crack civil services examination, ठीक। तो कंप्यूटर को डेटा या निर्देश दिया तो हमारा कीबोर्ड क्या हुआ? इनपुट डिवाइस हुआ। ऐसे ही स्कैनर है। स्कैनर से क्या होता है कि हम अपना फ़ोटो और अपना जो डॉक्यूमेंट है वो स्कैन करने के लिए देते हैं। हम ऐसा तो है नहीं कि हमने कुछ दिया है नहीं स्कैनर को और वहाँ से हमें जनरेट होके आया। क्या जनरेट होके आया? हमारी कॉपी और हमारा फ़ोटो जनरेट होके आया। ऐसा कभी होता है क्या? नहीं होता है। हमें स्कैनर को स्कैन करने के लिए डॉक्यूमेंट देना पड़ता है, मतलब हमने इनपुट दिया तो स्कैनर क्या हुआ? हमारा इनपुट डिवाइस हुआ, ठीक। वहीं जॉयस्टिक के बारे में आपको पता है, जॉयस्टिक एक इनपुट डिवाइस है। सीपीयू आपको पता है कि इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये एक हमारा एक हार्डवेयर डिवाइस है। क्या है? सीपीयू एक हार्डवेयर डिवाइस है क्योंकि आप सीपीयू को छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। प्रिंटर आपका आउटपुट डिवाइस है क्योंकि प्रिंटर को आप कुछ देते नहीं हो, प्रिंटर से आपको हार्ड कॉपी मिलती है, ठीक। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका कि ऐसी इनपुट डिवाइस जो इमेज को कैप्चर करके उसे डिजिटल कोड में कोड में बदलती है कहलाती है। ऑप्शन हैं आपके प्रिंटर, सीपीयू, स्कैनर या इनमें से कोई नहीं। तो हमारी ऐसी इनपुट डिवाइस जो इमेज को कैप्चर करे और डिजिटल कोड में बदले। क्यों बदल रही है भैया डिजिटल कोड में, क्या ज़रूरत है? क्योंकि कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ डिजिटल कोड ही जानता है, कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ बाइनरी भाषा जानता है, ठीक है। उसको हमारी भाषा नहीं आती, उसको हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू नहीं आती, उसको आती है जीरो और वन की भाषा, ठीक। इसीलिए हमारा जो स्कैनर है, स्कैनर क्या काम करता है? स्कैनर हमारे इमेज इमेज को कैप्चर करता है या फिर हमारे टेक्स्ट को कैप्चर करता है और उसे डिजिटल फॉर्म में बदलता है। क्या करता है? डिजिटल कोड में बदलता है, यानी कि जीरो और वन के फॉर्म में बदलता है, तो कंप्यूटर उसे आसानी से समझ लेता है, ठीक। आप लोग समझ गए होंगे। चलते हैं अगले प्रश्न पर।
प्रश्न है आपका कि एम आई सी आर का पूरा नाम है। ऑप्शन है आपके magnetic ink character recognition, magnetic ink character resource, miracle in character recognition या फिर मैग्नेटिक इंक कोड रिकॉग्नाइजेशन। तो आपको बता दें एम आई सी आर का पूरा नाम है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एम आई सी आर का पूरा नाम क्या है? एम आई सी आर का पूरा नाम है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। बहुत बार परीक्षा में पूछा जाता है, ठीक। अगला प्रश्न है आपका कि आवाज़ को वर्ड डॉक्यूमेंट में परिवर्तित कर कंप्यूटर कंप्यूटर पर स्टोर करता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन या फिर रिकॉग्नाइजेशन ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, ठीक, स्पीच रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर, इनमें से कोई नहीं। ये आपका यहाँ पर इस तरीके से दो गलत प्रिंट हो गया, यहाँ पर है आपका रिकॉग्नाइजेशन, ठीक, यहाँ पर, ठीक। तो आपके ऑप्शंस हैं मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन या फिर ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन या फिर स्पीच रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर या इनमें से कोई नहीं। तो जो आवाज़ है हमारी वॉइस है, उसको वर्ड डॉक्यूमेंट में परिवर्तित कर कंप्यूटर पर स्टोर करने का काम होता है स्पीच रिकॉग्नाइजेशन सॉफ्टवेयर्स का, ठीक। अब स्पीच से रिलेटेड काम है तो स्पीच वाला ही करेगा ना, स्पीच रिकॉग्नाइजेशन सिस्टम ही करेगा, ठीक। अगला प्रश्न है हमारा कि यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड का अंगीकरण किया जाता है बार कोड से, बाइट कोड से, बिट कोड से या इनमें से कोई नहीं। तो आपसे यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड पूछा जा रहा है कि इसका अंगीकरण किया जाता है। जैसे आप कभी भी मॉल में जाते हैं ना, तो वहाँ पर हर एक प्रोडक्ट पे एक लाइन बनी रहती है इस तरीके से। ये क्या होता है, ये बार कोड कहलाता है, ठीक। तो ये इन बार कोड में उसकी पूरी सूचना संचित रहती है इन बार कोड्स में, ठीक। तो जो यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड है उसका अंगीकरण बार कोड से किया जाता है। किससे? बार कोड से किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका कि सॉफ्ट कॉपी कहलाती है जिसे हम छू सकते हैं, जिसे हम छू नहीं सकते, जिसे हम छू भी सकते हैं और नहीं भी छू सकते, या इनमें से कोई नहीं। तो जो सॉफ्ट कॉपी है वो जिसे हम छू नहीं सकते उसे हम लोग सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, ठीक, जिसे हम छू नहीं सकते। ऑप्शन दो आपका सही हुआ। जिसे हम छू सकते हैं वो तो हमारा हार्ड कॉपी कहलाएगा, ठीक है। क्या कहलाएगा? हार्ड कॉपी, ठीक। तो यहाँ पर आप लोग सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी का मतलब समझ गए होंगे। हार्ड कॉपी कौन जनरेट करता है? हमारा प्रिंटर जनरेट करता है। इसीलिए प्रिंटर क्या है हमारा? प्रिंटर हमारा एक आउटपुट डिवाइस है। क्या है? आउटपुट डिवाइस है, ठीक। याद रखना इन सब चीज़ों को जो कि इंपॉर्टेंट है। आज की सीरीज़ यहीं तक थी। आई होप आप सभी को ये सीरीज़ पसंद आई होगी। यदि आपको ये सीरीज़ पसंद आती है तो please like, share and subscribe my YouTube channel and thank you so much.